अगर मुझे मान लीजिए वन से लेके टेन तक के नंबर्स का टोटल सम लिखना है, यानी कि one plus two plus three plus four, ऐसे करते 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 हमको जाना है टेन तक। तो वो तो हमने ऐसे लिख लिया और हम बाद में देखेंगे कि इसकी वैल्यू हम कैसे पता करेंगे जल्दी जल्दी। मान लीजिए अगर मुझे लिखना हो वन से हंड्रेड तक के नंबर का सम, यानी कि यानी कि कुछ ऐसा one plus two plus three plus four plus five plus six. अब आप बोलेंगे मैं कब तक ऐसे लिखते जाऊंगा, तो चलिए मैं डॉट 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 लगा देता हूँ और यहाँ पे लिख देता हूँ प्लस वन हंड्रेड। मतलब क्या कि हमने वन से शुरुआत की और सारे नेचुरल नंबर्स को जोड़ते जोड़ते हम हंड्रेड तक पहुँचे। मान लीजिए मुझे थाउजेंड तक जोड़ना हो फिर क्या, तो इन सब प्रॉब्लम से निपटने के लिए हमारे जो स्मार्ट मैथमेटिशियंस थे उन्होंने यहाँ पे एक उपाय निकाला कि भाई अब हमको ऐसे एक्सप्रेशंस बहुत बार अक्सर Mathematics में लिखने पड़ते हैं, तो क्यों ना इसको लिखने का हम एक दूसरा आसान सा तरीका निकालें। तो उन्होंने क्या किया, ये सारे एडिशन साइंस को, ये जो भी हम एडिशन साइंस यहाँ पे दिख रहे हैं वन से लेके टेन तक, इन सब को उन्होंने एक कैपिटल Sigma, एक कैपिटल Sigma, एक ग्रीक लेटर से रिप्लेस कर दिया। ये है कैपिटल Sigma, जिसका मतलब होता है समेशन, समेशन, समेशन। ये सारे प्लसेस को, ये सारे एडिशन सिंबल्स को उन्होंने एक इस कैपिटल Sigma से रिप्लेस कर दिया। लेकिन ये रिलेटेड कैसे हैं, चलिए वो देखते हैं। अब यहाँ हम ध्यान से देखें तो हमारा नंबर शुरू हो रहा है वन से और वो एक बड़े सिस्टमैटिक तरीके से एक ऑर्डर्ड वे में वन से लेके टेन तक जा रहा है। ठीक है, यहाँ पे कोई बीच में दिक्कत विक्कत आ नहीं रही है। तो मैं एक वेरिएबल यहाँ ले लेता हूँ आई, जो कि जिसकी वैल्यू वन से शुरू हो रही है और कहाँ तक जा रही है, वन से शुरू होके जा रही है पूरी टेन तक। तो जहाँ से शुरू हो रही है उस आई की वैल्यू मैंने वो नीचे लिख दी और जहाँ तक जा रही है वो मैंने ऊपर लिख दी। अब मैं इसको ऐसे भी लिख सकता था कि i equals to ten, लेकिन मुझे पता है कि मैं आई की ही बात कर रहा हूँ, तो वन से लेके यहाँ पे मैंने बस सिर्फ इसको टेन लिख दिया कि मुझे समझ में आ गया कि हाँ आई की ही वैल्यू वन से लेके टेन तक जा रही है। लेकिन अब किस चीज़ की वैल्यू जा रही है वो भी तो हमें लिखना पड़ेगा। हमने ये समेशन का साइन बना दिया, जिसका मतलब हुआ कि हम सारे चीज़ों को जिसके बारे में हम बात कर रहे हैं उसको ऐड करेंगे, लेकिन किसके बारे में बात कर रहे हैं भाई वो भी तो लिखना पड़ेगा। तो हम यहाँ पे आई के बारे में बात कर रहे हैं, आई के बारे में। तो अब अगर इस पूरे रिप्रेजेंटेशन की मैं बात करूँ तो हम आई की बात कर रहे हैं जिसकी वैल्यू वन से शुरू हो रही है और टेन पे ख़त्म हो रही है, और उन सारे वैल्यूज़ को हम आपस में जोड़ रहे हैं। उसी तरीके से मान लीजिए इस चीज़ को, इस पूरे टोटल एडिशन को मुझे इस फॉर्म में लिखना पड़ता, समेशन के फॉर्म में, तो मैं कैसे लिखता? तो ये मेरा हो जाता इक्वल टू सारे एडिशन साइंस की जगह मैं यहाँ पे ये समेशन, ये सब कैपिटल Sigma, ये समेशन साइन लगा देता। मान लेता हूँ मेरी कोई वेरिएबल है, मान लीजिए आप कोई भी ले ले सकते हैं, मान लीजिए कुछ एन ले लेते हैं।
एन ले लेते हैं, आई ले लीजिए, एन ले लीजिए, कुछ भी आप ले लीजिए। एन की वैल्यू शुरू कहाँ से हो रही है, वन से, ये वन से शुरू हो रही है, कहाँ तक जा रही है ये हंड्रेड तक, तो हंड्रेड हम ऊपर लिख देंगे। और किसकी वैल्यू के बारे में हम बात कर रहे हैं वो हमें यहाँ पे लिखना होगा, एन के बारे में बात कर रहे हैं। तो इसका मतलब हुआ कि जो एन है वो वन से लेके हंड्रेड तक जा रहा है और उन सबको हम साथ ही साथ ऐड कर रहे हैं। चलिए एक एग्जाम्पल यहाँ और कर लेते हैं। जैसे मान लीजिए मुझे ये दिया होता, मुझे दिया होता कि summation of pi times pi times r square, और मुझे बोल दिया गया कि जो आर है वो आर की वैल्यू कुछ वन से लेके फिफ्टी तक जा रही है। तो इसको मैं कैसे लिखता, इसका रिप्रेजेंटेशन कैसे होता? तो पहला टर्म यहाँ पे क्या हो जाता, जब हम आर को वन रखते, यानी कि ये हो जाता पाई टाइम्स are की वैल्यू हम यहाँ पे रख देंगे वन, उसका स्क्वायर है यहाँ पे, तो ये मेरा पहला टर्म हो जाता, प्लस समेशन है सबका, तो एक्चुअली हम इसको सेम कलर में ही कर देते हैं, प्लस प्लस दूसरा टर्म क्या होगा जब आर की वैल्यू टू हो जाएगी, और पाई तो हर टर्म में जुड़ा ही हुआ है, इसका तो हम कुछ कर ही नहीं सकते, पाई टाइम्स are की वैल्यू अब यहाँ पे टू हो जाएगी, तो टू का स्क्वायर। फिर इसमें हम अगला टर्म जोड़ेंगे और अगला टर्म क्या होगा जब आर की वैल्यू तीन हो जाएगी, और तीन अभी भी फिफ्टी से कम ही है, तो हम आराम से इसको आगे तक अभी बढ़ा सकते हैं, यानी कि ये हो जाएगा पाई टाइम्स पाई टाइम्स थ्री का स्क्वायर, और ये ऐसे ही चलता जाएगा, ये समेशन ऐसे ऐसे आगे चलता जाएगा कब तक, जब आर की वैल्यू फिफ्टी तक ना पहुंच जाए, यानी कि जो इसका लास्ट टर्म होगा वो हो जाएगा पाई टाइम्स पाई टाइम्स फिफ्टी का होल स्क्वायर, फिफ्टी का होल स्क्वायर।